नमस्कार, मेरा नाम अनुराग गुप्ता है और आप देख रहे हैं Prabhasakshi का बहुत ही खास कार्यक्रम सुनते हो नेताजी। दिल्ली में चुनावी बिगुल बज चुका है। मोहब्बत के महीने में वोटर्स अपने प्रेम का इजहार करेंगे, तभी तो प्रपोज डे पर वोटिंग होगी तो प्रॉमिस डे पर नतीजे आएंगे कि किसे वोटर्स का प्यार नसीब हुआ। वैसे तो दिल्ली में 1 करोड़ छियालीस लाख बानवे हजार एक सौ छत्तीस मतदाता हैं, जो तेरह हजार सात सौ पचास मतदान केंद्रों पर अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। 70 विधानसभा वाली दिल्ली में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का कार्यकाल 22 फरवरी 2020 को समाप्त हो रहा है। उसके पहले ही दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिल जाएगा। आज के सवाल दिल्ली में होने वाले चुनावों पर होंगे। कौन होगा दिल्ली में मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार? दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अच्छे बीते 5 साल लगे रहो केजरीवाल नारे के साथ चुनावी मैदान में कूद चुके हैं। और यह तो आप सभी जानते ही हैं कि केजरीवाल आम आदमी पार्टी के नेता हैं और भाजपा ने तो हाल ही में झारखंड का मैदान गंवा दिया है। ऐसे में वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ने जा रही है और यह पहली दफा है कि दिल्ली में बिना मुख्यमंत्री के चेहरे का ऐलान किए हुए भाजपा चुनाव लड़ने वाली है। और रही बात कांग्रेस की, तो पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के निधन के बाद से कांग्रेस की स्थिति डामाडोल है। हालांकि प्रदेश अध्यक्ष सुभाष चोपड़ा तो कह रहे हैं कि पूरी ताकत से उतरेंगे, लेकिन लोकसभा चुनाव कहां किसी को भूलता है। 2015 में क्या हुआ था भाई, सवाल बहुत अच्छा है। साल 2015 में हुए विधानसभा चुनाव में अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व में आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा था और कुल 70 में से 67 सीटों पर जीत हासिल की। बची हुई 3 सीटें भाजपा के खाते में गई। वोट बैंक की बात करें तो आम आदमी पार्टी को चौवन दशमलव तीन चार फीसदी वोट मिले थे। विधानसभा चुनाव में तो केजरीवाल का जादू चल गया, लेकिन लोकसभा चुनाव में वह बुरी तरह से पिट गए भैया। दिल्ली की सभी 7 सीटों पर भाजपा ने कब्जा किया और लोकसभा चुनाव को तो बीते हुए ज्यादा वक्त भी नहीं हुआ। वोटिंग किसके पक्ष में होगी यह तो 11 फरवरी को ही पता चलेगा। दहाई की लड़ाई लड़ रही है भाजपा और कांग्रेस। बिल्कुल भैया, सी वोटर्स का ओपिनियन पोल सामने आया है जो यह बता रहा है कि साल 2020 के चुनावों में आम आदमी पार्टी को तिरपन फीसदी और BJP को 26 फीसदी वोट मिल सकते हैं, जबकि कांग्रेस को 5 और अन्य के खाते में 16 फीसदी वोट शेयर जा सकते हैं। अगर हम सीटों की बात करें तो आम आदमी पार्टी को 59 सीटें मिलती दिख रही हैं, जबकि भाजपा और कांग्रेस दहाई के आंकड़े की लड़ाई लड़ रहे हैं। ओपिनियन पोल में भाजपा को 8 सीटें तो कांग्रेस को 3 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं।
क्या अरविंद केजरीवाल का जादू चलेगा? ओपिनियन पोल में अरविंद केजरीवाल को साल 2015 के मुकाबले 2020 में घाटा होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन सुकून करने वाली बात यह है कि सरकार फिर भी केजरीवाल की ही बनती हुई दिख रही है। सरकार बनाने के लिए आम आदमी पार्टी को 36 सीटों की आवश्यकता है और ओपिनियन पोल में तो उनसठ सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। भाजपा ने क्या बताया मुख्यमंत्री उम्मीदवार का नाम? भैया हाल के चुनाव देखो, माने महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड, यहां पर भाजपा ने मुख्यमंत्री चेहरा घोषित किया हुआ था। हरियाणा में सरकार चौटाला की मदद से बनी तो महाराष्ट्र में सरकार बनकर गिर गई और झारखंड तो खुद मुख्यमंत्री उम्मीदवार ही चुनाव हार गए, यानी कि रघुबर दास। ऐसे में भाजपा दिल्ली चुनावों में कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। हालांकि 2019 के अंत में मनोज तिवारी और प्रवेश वर्मा के नाम की अटकलें जरूर लगाई जा रही थी, लेकिन अब सब कुछ स्पष्ट है कि भाजपा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर ही चुनाव लड़ेगी और अगर चुनाव में कोई करिश्मा होता है, यानी कि चुनाव जीतते हैं, तो फिर तय किया जाएगा कि किसे मुख्यमंत्री बनाया जाए। भैया इस बार केजरीवाल के समर्थन में कौन-कौन सा सीएम प्रचार करेगा? जब अरविंद केजरीवाल ने उपराज्यपाल अनिल बैजल के दफ्तर में धरना दिया था, उस वक्त तो विपक्षी पार्टियों ने सीएम का बहुत समर्थन किया था और वो कौन थे? विपक्षी पार्टियों के सीएम। लेकिन इस बार विपक्षी पार्टियों में तो पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी और झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आने की उम्मीदें हैं। बाकी विपक्षी राज्यों में कांग्रेस की सरकार है और आप लोग तो जानते ही हैं कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी तो बहुत ही पक्के मित्र हैं, जो साथ में स्टेज शेयर नहीं करते हैं। एक जाता है तो दूसरा आता है वाला हाल हमेशा से रहा है। ऐसे में विपक्षी युवा नेताओं को देख सकते हैं, जैसे कन्हैया कुमार, जिग्नेश मेवाणी, स्वरा भास्कर, गुल पनाग और डटलानी ब्रदर्स। अब जल्द ही दिल्ली की सड़कों पर सजेगी महफिलें, जहां पर ये लोग गिनाएंगे अपने अपने काम। फिलहाल हमारी आपसे इतनी ही अपील है कि आप लोग वोट देने जरूर जाना। अगर आप वोट देंगे तो फिर आप दोगुनी आवाज के साथ सरकार से सवाल पूछ सकेंगे। अब हम भी चलते हैं, चलो फिर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दो। हम भी जाते हैं, फिर मिलेंगे आपसे कल। नमस्कार।